हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, welcome है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जेईई मेन के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए जो है बहुत बड़ी अपडेट है। जी हाँ, क्योंकि पंद्रह दिन के अंदर फिर से आप लोग की परीक्षा होने वाली है। ये परीक्षा किन लोगों को देना पड़ेगा फ्रेंड्स, आदेश तो साफ साफ बताया गया कि कोरोना संक्रमित कैंडिडेट्स को मिलेगा एक और मौका, पंद्रह दिन के अंदर फिर होगा परीक्षा। जी हाँ, जिन स्टूडेंट ने अभी तक परीक्षा नहीं दिया है, जो कि परीक्षा आयोजित की गई थी एक से छः तारीख तक, उसमें अगर आप कोरोना से संक्रमित थे और परीक्षा नहीं दे पाए तो उनको जो है घबराने की जरूरत नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि उन लोगों का पंद्रह दिन के अंदर अंदर फिर से आप लोग का एग्ज़ाम कराया जाएगा, उसमें आप लोग जो है परीक्षा दे सकते हैं फ्रेंड्स। तो क्या जानकारी दी गई, किस तरीके से आप लोग की परीक्षा ली जाएगी, शेड्यूल क्या बनाया गया है, वो सारी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो वीडियो को आप अंत तक देखिए, स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा। जी हाँ, और चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जितना भी जेईई मेन्स रिलेटेड अपडेट आती है मेरे चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले मिलेगी। जी हाँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिए फ्रेंड्स। आप दोस्तों यहाँ पे बता दिया गया है कि आज जिन स्टूडेंट ने जो है परीक्षा दे दी थी उनका ग्यारह सितंबर यानी कि आज जो है रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। वो आप लोग जो है चेक कर लीजिएगा रिजल्ट, मैंने उस पर भी वीडियो बना दिया कि कैसे आप लोग रिजल्ट चेक कर सकते हैं। मैं लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप अपना अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। आप दोस्तों यहाँ बताया गया है फ्रेंड्स कि यहाँ पे बताया गया है कि एक से छः सितंबर, जी हाँ, एक से छः सितंबर तक जो परीक्षा हुई थी उसके बीच जो, जो हुई जेईई मेन में संक्रमित के चलते जो स्टूडेंट जो है परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए उन्हें परीक्षा देने का एक और मौका मिलेगा। जी हाँ, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए सितंबर में ही ऐसे कैंडिडेट्स की परीक्षा करवाएगी। हालांकि इसमें वही बच्चे, इसमें वही अभ्यर्थी शामिल हो पाएंगे जो एक से छः सितंबर के बीच कोरोना संक्रमित थे। जी हाँ, आपको साफ साफ बता दें, ध्यान देना है यहाँ पे, इसमें जो है आप लोग का जो एक से छः तारीख तक जो परीक्षा हुआ था उसमें जो स्टूडेंट ने शामिल नहीं कर पाए, जो स्टूडेंट जो कि कोरोना से संक्रमित थे, कोई प्रॉब्लम में थे, वो परीक्षा नहीं दे पाए थे, उनके लिए पंद्रह दिन के अंदर अंदर फिर से परीक्षा आयोजित की जाएगी। और यहाँ पे साफ साफ आपको ध्यान देना है, सितंबर में ही आप लोग की परीक्षा होगी और हालांकि इसमें वही अभ्यर्थी शामिल हो पाएंगे जो एक से छः सितंबर के जो है बीच कोरोना संक्रमित थे। जी हाँ, एक से छः के बीच में जो संक्रमित हुए वही शामिल होगा, हो पाएंगे और जो अधिकतर जो छात्र हैं वो नहीं हो पाएंगे। यहाँ आप दोस्तों बता दिया गया है पंद्रह दिन के अंदर फिर होगा एग्जाम। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि जेईई मेन का आयोजन पंद्रह दिन के अंदर दोबारा करवाई जो है करवाने की जल्द ही घोषणा होगी। कैंडिडेट्स को पुराने आवेदन पत्र में सुधार का मौका मिलेगा। जी हाँ, तो पंद्रह दिन के अंदर अंदर आप लोग की परीक्षा होगी, उसकी तैयारी की जा रही है, जल्द ही घोषणा की जाएगी फ्रेंड्स। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जैसे ही जो है घोषणा की जाएगी मेरे चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले वीडियो मिल जाएगी, सबसे पहले जानकारी मिल जाएगी। अब दोस्तों बता दें कि कैंडिडेट्स को पुराने आवेदन, जैसे कि आपने जो फॉर्म फिल किया था उस पर जो है पुराना आवेदन जो है उस पर आपको एडिट करने का मौका मिलेगा, सुधारने का।
मौका मिलेगा, उसी पर आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। इसी आवेदन पत्र में उन्हें कोविड नाइन्टीन संक्रमण का सर्टिफिकेट भी अपलोड करना होगा। जी हाँ, यदि आप कोरोना से संक्रमित थे और एक से छः के बीच में जो है नहीं दे पाए हैं परीक्षा, तो सबसे पहले क्या करना है आपको ध्यान देना है, जो कोविड नाइन्टीन संक्रमण का सब सर्टिफिकेट आप लोग को बना लेना है और उसको अपलोड करना है। यह सर्टिफिकेट सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी भी लैब या अस्पताल से जारी होना चाहिए। जी हाँ, तो आप लोग को जो है सरकारी जो होता है मान्यता प्रकार जो सरकार मान्यता प्राप्त जो लैब या अस्पताल है उससे जो है आप लोग को एक सर्टिफिकेट बना लेना है कोविड नाइन्टीन संक्रमण का और उसी को अपलोड करना है, तभी आप लोग को परीक्षा देने के लिए मिलेगा, ऐसे नहीं मिलेगा। आज दोस्तों नीट दोबारा करवाने का फैसला करेगा स्वास्थ्य मंत्रालय। अधिक अधिकारी के मुताबिक मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम नीट तेरह सितंबर के बाद जो है कब दोबारा होगा। जी हाँ, उसका भी होगा, जितने भी नीट के परीक्षा उनकी भी दोबारा ली जाएगी। इसका फैसला केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय को लेना है। दरअसल पिछले हफ्ते एनटीए ने मंत्रालय को इस बारे में जो है पत्र लिखा था। जी हाँ, हालांकि आप दोस्तों बता दिया कि नीट में भी जेईई मेन की तरह ही जो है तेरह सितंबर से पहले कोविड नाइन्टीन संक्रमित होने वाले कैंडिडेट्स को ही राहत मिलेगी। तो सभी स्टूडेंट जितने भी हैं, चाहे नीट के हों चाहे जेईई मेन के हों, सभी की परीक्षा जो है जो नहीं दे पाए हैं कोरोना के कारण, उनका जो है पंद्रह दिन के अंदर अंदर परीक्षा ली जाएगी। और एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आप लोग को सर्टिफिकेट बनवा लेना है किसी जो है सरकारी मान्यता प्राप्त लैब से और उसको अपलोड करना है, तभी आप परीक्षा दे सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही कोई अपडेट आई है जेईई मेन से रिलेटेड, परीक्षा से रिलेटेड, मेरे चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपको जानकारी मिलेगी और सबसे पहले आपको वीडियो मिल जाएगी। और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, thank you.